जोहार साथियों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने चैनल क्विक Knowledge में। आज की यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा क्योंकि इस वीडियो में हम लोग झारखंड बजट 2022-23 के 20 सबसे महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे। जो 20 सबसे महत्वपूर्ण MCQ प्रश्न होंगे उसे कवर करेंगे। यह वीडियो आपके आने वाले सभी एग्जाम जैसे कि JSSC, cgl, उत्पाद सिपाही और झारखंड के जो दूसरा भी एग्जाम है उन सभी के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो होगा, वीवीआई वीडियो है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला प्रश्न है, झारखंड 2022-23 का बजट कितने करोड़ रुपए का पेश किया गया? बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि इस साल का बजट कितने करोड़ रुपए का पेश किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, एक लाख एक हज़ार एक सौ एक करोड़। तो इसको याद रखने का सबसे आसान तरीका है कि आप 101 और 101 से याद रखिएगा। 101 और 101 दो बार लिख दीजिएगा तो इतने करोड़ रुपए का बजट इस बार पेश किया गया है। तो ये इससे आपको ध्यान में रहेगा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, 2022-23 में राज्य की विकास दर कांस्टेंट प्राइस पर कितने होने का अनुमान है? विकास दर यहाँ पे पूछ रहा है किस पर, तो कांस्टेंट प्राइस पर। तो 2022-23 का राज्य का विकास दर कांस्टेंट प्राइस पर कितने होने का अनुमान है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, सिक्स दशमलव एक पाँच प्रतिशत। तो छः दशमलव एक पाँच प्रतिशत ये इस बार का राज्य विकास दर कांस्टेंट प्राइस पर होने का अनुमान है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अभी हमने कांस्टेंट दर पर जाना कि राज्य विकास दर कांस्टेंट दर पर कितना होने का अनुमान है। तो करंट प्राइस पर अगला प्रश्न पूछ रहा है कि 2022-23 में राज्य का विकास दर करंट प्राइस पर कितने रहने का अनुमान है। तो करंट प्राइस पर बोलेगा तो याद रखिएगा कि इसका आंसर हो जाएगा ए, दस दशमलव सात दो प्रतिशत। तो करंट प्राइस पर होगा तो दस दशमलव सात दो प्रतिशत और कांस्टेंट प्राइस बोलेगा तो छः दशमलव एक पाँच प्रतिशत। तो ध्यान में रखिएगा छः दशमलव एक पाँच प्रतिशत कांस्टेंट प्राइस पर और दस दशमलव सात दो प्रतिशत करंट प्राइस पर विकास दर रहने का अनुमान है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है कि बजट, अगला प्रश्न है बजट 2022-23 में विद्यार्थियों को पढ़-, विद्यार्थियों को पढ़ाई के लिए आर्थिक सहायता देने के उद्देश्य से इस योजना की घोषणा की गई है। किस योजना की घोषणा की गई है? विद्यार्थियों को पढ़ाई के लिए आर्थिक सहायता देने के उद्देश्य से। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना। तो चलिए इसके प्रश्न के डिटेल को देख लेते ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो आपको बता दें कि विद्यार्थियों को पढ़ाई के लिए आर्थिक सहायता देने के उद्देश्य से गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना, गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना की घोषणा की गई है। इसके तहत ज़रूरतमंद विद्यार्थियों को पढ़ाई के लिए ऋण दिया जाएगा। तो गुरुजी क्रेडिट कार्ड योजना पढ़ाई के लिए आर्थिक सहायता देने के उद्देश्य से शुरू की गई है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, मुख्यमंत्री सारथी योजना की शुरुआत किसके लिए की गई है? तो मुख्यमंत्री सारथी योजना की शुरुआत किसके लिए की गई यह बताना है आपको। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए ही शुरू की गई है क्या? मुख्यमंत्री सारथी योजना। तो ध्यान में रखिएगा, मुख्यमंत्री सारथी योजना प्रतियोगिता परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए शुरू की गई है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और अगला प्रश्न है आपके सामने। अगला प्रश्न है कि जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना, ध्यान में रहेगा, जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना का दायरा बढ़ाते हुए अनुसूचित जनजाति छात्रों के अलावा निम्न में से किन्हें इसमें जोड़ा जाएगा? तो आपको बता दें कि जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना में पहले एसटी छात्र सम्मिलित थे, अब इसको एसटी के अलावा इसमें किन किन छात्रों को जोड़ा गया है? तो आपको बता दें कि एसटी के अलावा इसमें एससी छात्रों को जोड़ा गया है, अल्पसंख्यक छात्रों को जोड़ा गया है, पिछड़ा वर्ग के छात्रों को भी जोड़ा गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, उपरोक्त सभी। पहले सिर्फ एसटी छात्र होते थे इस योजना के तहत, अब इसमें एससी, अल्पसंख्यक और पिछड़ा वर्ग के छात्रों को भी जोड़ा गया है। तो ध्यान में रहेगा कि जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना के तहत अब एससी, एसटी, अल्पसंख्यक और पिछड़ा वर्ग ये सभी सम्मिलित हो गए। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? डी, उपरोक्त सभी। तो चलिए इसके डिटेल को देख लेते हैं ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए। जैसे कि विदेश में उच्च शिक्षा के लिए मारंग गोमके जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना चलाया जाता है कि विदेशों में शिक्षा, उच्च शिक्षा के लिए छात्रों को उच्च शिक्षा के लिए इसमें मदद दी जाती है। तो मारंग गोमके जयपाल सिंह मुंडा पारदेशीय छात्रवृत्ति योजना। अब इसका दायरा बढ़ाते हुए अनुसूचित जनजाति के अलावा अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक व पिछड़ा वर्ग के छात्रों को भी उच्च शिक्षा के लिए सरकारी सहायता से विदेश भेजने का प्रबंध किया गया है। तो इसमें सरकारी सहायता मतलब विदेश जाकर पढ़ने के लिए सरकारी सहायता दी जाती है इस योजना के तहत। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न है, कोविड के दौरान राज्य के विद्यालय से बाहर हुए विद्यार्थियों का नामांकन कराने के लिए किस योजना की शुरुआत की गई है? तो ऐसा हुआ कि जब कोविड आया तो बहुत सारे छात्र स्कूल से अपना नाम कटवा लिए, तो उसको पुनः स्कूल में नामांकन करवाने के लिए किस योजना की शुरुआत की गई है यह बताना है। तो आपको बता दें इस योजना, इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा बताइए। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा बी, सेतु पाठ्य योजना। तो सेतु पाठ्य योजना ध्यान में रहेगा कि जो बच्चे देखिए स्कूल से नामांकन हटा लिए हों उनको फिर से उन्हीं विद्यार्थियों को फिर से नामांकन कराने के लिए कौन सी योजना चलाई जा रही है, तो सेतु पाठ्य योजना ध्यान में रहेगा। चलिए इसके डिटेल को देख लेते हैं ताकि आपको डिटेल देखने के बाद तो आपको यह प्रश्न काफ़ी अच्छे से समझ में आ जाए। जैसे कि कोविड के दौरान राज्य के लगभग छः लाख बच्चे विद्यालय से बाहर हो गए थे। इनमें से चार दशमलव दो तीन लाख बच्चे का नामांकन फिर से स्कूलों में हुआ है। चार दशमलव दो तीन लाख बच्चे का नामांकन फिर से स्कूलों में हुआ है, लेकिन शेष विद्यार्थियों का नामांकन कराने हेतु सेतु पाठ्य योजना प्रारंभ की गई है। जो बच गए हैं, जो से, जो शेष, जो छः लाख बच्चे हटे थे उसमें से केवल चार दशमलव दो तीन लाख बच्चे का नामांकन हुआ, तो शेष बच्चों का नामांकन हेतु सेतु पाठ्य योजना चलाई गई है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, आप देख सकते हैं, अगला प्रश्न है 2024 तक कितने लाख घरों तक नल से जल पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है? तो इस बजट में 2024 तक कितने लाख घरों तक नल से जल पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, उनसठ दशमलव दो तीन लाख। उनसठ दशमलव दो तीन लाख घरों तक नल से जल पहुंचाने का लक्ष्य रखा गया है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न है, आप देख सकते हैं, अगला प्रश्न है वित्तीय वर्ष 2022-23 में कृषि विभाग राज्य उद्यान विकास योजना के तहत किस योजना की शुरुआत की गई है? तो वित्तीय वर्ष 2022-23 में कृषि विभाग राज्य उद्यान विकास योजना के तहत किस योजना की शुरुआत की गई है? तो आपको बता दें इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, गोधन न्याय योजना। तो ध्यान में रहेगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, गोधन न्याय योजना। सबसे पहले देखिए, समझिए कि इस योजना के तहत क्या किया जाएगा, तो उसे समझिए ताकि आपको कुछ डिटेल से आपको क्लियर हो जाए। तो आपको बता दें कि इस योजना के तहत पशुपालकों और किसानों की आय बढ़ाने की दृष्टि से यह योजना चालू होगी। जो यह योजना है गोधन न्याय योजना, यह योजना पशुपालकों और किसानों की आय की आय बढ़ाने की दृष्टि से चलाया गया है।
इसमें किसानों से उचित मूल्य पर गोबर खाद खरीदा जाएगा। इसमें क्या करी किया जाएगा, सरकार द्वारा गोबर खाद खरीदा जाएगा किसानों से और इसका उपयोग सरकार बायोगैस तथा जैविक खाद तैयार करने में करेगी। तो क्या है गोधन न्याय योजना, क्या है उसे फिर से एक बार समझिए कि गोधन न्याय योजना क्या है। तो इसमें क्या किया जाएगा, सरकार द्वारा गोबर खाद खरीदा जाएगा किसानों से और उसका उपयोग बायोगैस तथा जैविक खाद तैयार करने में किया जाएगा। तो चलिए अब अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न देख सकते हैं, कितने लाख गरीब और किसानों को 100 यूनिट फ्री बिजली देगी सरकार? तो 100 यूनिट फ्री बिजली देने का बात कहा गया है, तो कितने लाख गरीब और किसानों को यह सुविधा दी जाएगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, तैंतीस लाख। तो तैंतीस लाख गरीब और किसानों को 100 यूनिट बिजली दी जाएगी सरकार के द्वारा, इसकी घोषणा की गई है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न है, कितने लाख परिवारों को महीने में एक किलो दाल एक रुपया में देगी सरकार? एक किलो दाल एक रुपया में, तो एक किलो दाल एक रुपया में देगी सरकार, तो कितने लाख परिवारों को यह सुविधा दी जाएगी? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, चौंसठ लाख। तो चौंसठ लाख परिवारों को यह सुविधा दी जाएगी। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न, ये भी प्रश्न काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो अगला प्रश्न है, 2022-23 के झारखंड बजट में शिक्षा का बजट कितना प्रतिशत रखा गया है? तो शिक्षा का बजट कितना प्रतिशत रखा गया है यह पूछ रहा है इस प्रश्न में, तो ध्यान में रखिएगा शिक्षा का बजट तेरह दशमलव पाँच चार प्रतिशत रखा गया है। तो ध्यान में रहेगा शिक्षा का बजट कितना रखा गया, तो तेरह दशमलव पाँच चार प्रतिशत। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। तो अगला प्रश्न है, 2022-23 के झारखंड बजट में ग्रामीण विकास पंचायती राज का बजट कितना प्रतिशत रखा गया है? तो ग्रामीण विकास पंचायती राज का बजट कितना प्रतिशत रखा गया है यह पूछ रहा है। तो आपको बता दें इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, बारह दशमलव पाँच नौ प्रतिशत। तो ध्यान में रहेगा बारह दशमलव पाँच नौ प्रतिशत ग्रामीण विकास पंचायती राज का बजट रखा गया है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, ग्रामीण विकास विभाग के लिए वित्तीय वर्ष 2022-23 में कितने करोड़ रुपए का बजट का प्रावधान किया गया है? तो ग्रामीण विका-, विकास विभाग के लिए, तो ध्यान में रहेगा ग्रामीण विकास विभाग के लिए कितना बजट का प्रावधान किया गया है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बी, आठ हज़ार इक्यावन दशमलव छः सात करोड़ का। तो आठ हज़ार इक्यावन दशमलव छः सात करोड़ का बजट का प्रावधान रखा गया है किसके लिए? तो ग्रामीण विकास विभाग के लिए, ध्यान में रहेगा। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न सेम है, बस यहाँ पे विभाग चेंज किया गया कि पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के लिए वित्तीय वर्ष 2022-23 में कितने करोड़ रुपए का बजट का प्रावधान किया गया। तो पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के लिए आपको बताना है कितने बजट का प्रावधान किया गया है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा सी, चार हजार चौवन दशमलव एक जीरो करोड़, चार हजार चौवन दशमलव एक करोड़ रुपये का प्रावधान किया गया है किसके लिए? तो पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के लिए। तो ध्यान में रहेगा, पेयजल एवं स्वच्छता विभाग के लिए चार हजार चौवन करोड़ का प्रावधान किया गया है। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं और अगला प्रश्न देखते हैं। तो अगला प्रश्न है, कृषि विभाग विकास विभाग के लिए वित्तीय वर्ष 2022-23 में कितने करोड़ रुपए का बजट का प्रावधान किया गया है? तो कृषि विकास विभाग का यहाँ पे बात पूछ रहा है, तो कृषि विभाग, कृषि विकास विभाग के लिए इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, चार हज़ार इक्यानवे दशमलव तीन सात करोड़ का प्रावधान किया गया है। तो ये ध्यान में रहेगा। तो चार हज़ार इक्यानवे दशमलव तीन सात करोड़ का प्रावधान किया गया है कृषि विभाग विकास विभाग के लिए। तो चलिए अगले प्रश्न की ओर बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है, किस योजना के तहत राज्य के सरकारी स्कूलों में गणित व विज्ञान का प्रयोगशाला स्थापित होगा? तो गणित और विज्ञान का मैथ और साइंस के लिए लेबोरेटरी स्थापित किया जाएगा किस योजना के तहत? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, ज्ञानोदय योजना के तहत। ठीक है, तो ये था कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न और कुछ और डाटा दिखा देते हैं जो कि इम्पोर्टेंट है। तो देख सकते हैं यहाँ पे इम्पोर्टेंट डाटा कि पैसा कहाँ कहाँ से आएगा, जो इस बजट के लिए इतने प्रावधान किए गए हैं तो इनके लिए पैसा कहाँ से आएगा? तो कर राजस्व से आएगा चौबीस हज़ार आठ सौ पचास करोड़, गैर कर राजस्व से आएगा देख सकते हैं तेरह हज़ार सात सौ बासठ दशमलव आठ चार करोड़, और केंद्रीय सहायता के दो केंद्रीय सहायता के द्वारा आएगा सत्रह हज़ार चार सौ पाँच दशमलव सात चार करोड़, केंद्रीय करोड़ में हिस्सेदारी के थ्रू आएगा सत्ताईस हज़ार छः दशमलव पाँच आठ करोड़, लोक ऋण के द्वारा आएगा अठारह हज़ार करोड़, और उधार एवं अग्रिम की वसूली से आएगा पचहत्तर दशमलव आठ चार करोड़। तो ये इतने कहाँ से पैसे आएंगे उसका आंकड़ा दिया गया है। तो उसका आंकड़ा आप परसेंटेज में भी देख सकते हैं कि किससे कितने प्रतिशत होगा। तो सबसे अधिक छब्बीस दशमलव सात एक प्रतिशत है केंद्रीय करों में राज्य का हिस्सा के द्वारा, और चौबीस दशमलव पाँच आठ प्रतिशत है राज्य का राजस्व के द्वारा, और बात की जाए तेरह दशमलव छः एक प्रतिशत है राज्य का गैर कर राजस्व के द्वारा, सत्रह दशमलव दो दो प्रतिशत है केंद्रीय सहायता का अनुदान द्वारा, और विभिन्न स्रोतों से कर्ज के द्वारा सत्रह दशमलव आठ प्रतिशत है। तो ये देख रहे हैं कि आप कहाँ से पैसा आएगा, इस बार पैसा कहाँ से आएगा, रुपये कहाँ से आएगा ये है, और रुपये कहाँ कहाँ पे खर्च किया जाएगा उसका जो बजट बनाया गया है तो वो देख सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं उसके लिए बजट बनाया गया शिक्षा में तेरह दशमलव पाँच चार प्रतिशत खर्च का, ग्रामीण विकास एवं पंचायती राज में बारह दशमलव पाँच नौ प्रतिशत का, पथ एवं परिवहन में चार दशमलव एक चार प्रतिशत का, ऊर्जा में चार दशमलव शून्य आठ प्रतिशत का, पेंशन में सात दशमलव नौ छः प्रतिशत का, समाज कल्याण में सात दशमलव आठ सात प्रतिशत का, तो भू राजस्व एवं श्रम पर्यटन में सात दशमलव चार पाँच करोड़ का, कर्ज वापसी में सात दशमलव एक आठ करोड़ का। तो इतना करोड़ रुपया कहाँ पे कहाँ कहाँ पे खर्च किया जाएगा वो दिया गया है। किस जिला में क्या क्या शुरुआत की जाएगी ये भी इसमें दिया गया है। तो आपको इस यह पीडीएफ आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड किया जाएगा। टेलीग्राम चैनल से आप जुड़ जाइए, वहाँ से इंपॉर्टेंट पीडीएफ आपको प्रोवाइड किए जाते हैं तथा इंपॉर्टेंट लिंक भी प्रोवाइड किए जाते हैं। तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, उस लिंक के माध्यम से आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं। तो इस वीडियो को रखते हैं यहीं तक, और इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं। हमने बहुत सारे महत्वपूर्ण प्रश्नों को इस वीडियो में देखा है जो कि बजट 2022-23 झारखंड के बजट से था। तो यह वीडियो आपके लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा आने वाले सभी प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए। अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो इस वीडियो को रखते हैं यहीं तक। धन्यवाद।